धिकार है इस काम की व्रद्धी को, धिकार है इस जूटे संसार को, हम जिससे प्रेम करते हैं उसने तो मुझे कभी प्रेम किया ही नहीं, तो यही है, माराजी यह संसार है कि आप किसको चाते हैं, आपको कौन प्रेम करता है, लोग कहते हैं कि जो व्यक्ति मुझे प्रेम करता था, किसी ने कहा कि जो व्यक्ति मुझसे प्रेम करता था, मैंने उसे भुला तो दिया है, लेकिन फिर भी उसकी याद आती रहती है, इसका मतलब यह है, कि आपने अभी उसे भुला ही नहीं पाया है, अगर आपने किसी व्यक्ति को भुला दिया और उसकी याद आपको आ रह है पर मैं कहती हूँ कि जिस दिन आप भगवान की शरड में चले जाएंगे उस दिन ये धुनियादारी आपको बहुत बेकार लगेगी कौन क्या कैसे आपको प्रेम करता है मैं ये बता दू कि कोई भी व्यक्ति संसार में ऐसा है ही नहीं जो तुमसे सच्छा प्रेम करें या तो तुम्हारा धन देखेगा या तुम्हारा तन देखेगा और तब आपको प्रेम करेगा आपके शरीर को देख करके आकरशित होता है तो आपको प्रेम करेगा और जिस दिन घाटे का सौधा हुआ जिस दिन उसकी मरजी की नहीं हुई उस दिन वो तुमको छोड़ करके क अच्छे अच्छे कहां से कहां पहुँच गई यह तो बहुत छोटी बाते हैं। क्यों नीचे गिरना चाहते हो। जब भी आपके मन में किसी के प्रति याद आए। जब भी आपको लगे तो उस समय आप राधा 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 नाम ले ले। आपको लगे कि मुझे उसकी याद आ रही है तो फिर राधा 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 नाम जबना शुरू कर दें। जब आप राधा राधा राम लेंगे तो उसकी याद अपने आप ही खतम हो जाएगे। और धीरे धीरे आपको राधा नाम की आदत पढ़ जाएगी.